Colors Tv के पॉपुलर सीरियल Molkki में हमें हाई वोल्टेज मेलोड्रामा देखने को मिल रहा है। हेलो दोस्तों, मैं हूं कोमल और आप अपना चैनल देख रहे हैं bollywood spy. वेल, जैसा कि शो में हम देखते हैं कि ध्वनि है जो दक्ष से शादी करने को तैयार हो जाती हैं। ध्वनि कहती हैं दक्ष से कि तुम मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो, मेरे बेस्ट फ्रेंड हो और तुम औरतों की इज्जत करते हो। तुम पर मैं आंखें बंद करके विश्वास कर सकती हूँ। क्या पता अभी तुमसे प्यार नहीं करती पर आगे जाकर ये रिश्ता प्यार में बदल जाए। आगे हम देखते हैं कि दक्ष मुखी जी को फोन लगाते हैं जो रात भर लॉकअप में बंद होते हैं, पर नानी रोक लेती है और कहती है तुम इस लफड़े में क्यों पड़ रहे हो। आगे जूही और मानस आ जाते हैं ध्वनि के पास। नानी फिर ध्वनि और दक्ष की शादी की तैयारियों की बात करती है। जूही और मानस है जो शॉक्ड रह जाते हैं कि हाथी की शादी की बात सुनकर। आगे हम देखते हैं कि वीरेंद्र पुलिस स्टेशन से आ जाता है और कहता है सच कितना भी छुपाओ वो सामने आ ही जाता है, फिर चाहे किसी की साजिश हो कितनी भी पक्की क्यों ना हो। सुशीला का झूठ पुलिस ने पकड़ लिया। दरअसल पुलिस है जो वीरेंद्र के घर की सीसीटीवी फुटेज चेक करती है, जिससे पता चलता है कि सुशीला ने वीरेंद्र को नशे की दवाई पिलाई थी। आगे हम देखते हैं कि ध्वनि वीरेंद्र से माफी मांगती है और कहती है मुखी जी आप जैसे शरीफ इंसान को गलत समझने की माफी, आपको समझने के बजाय मैं भी सुशीला और नानी की बातों में आ गई। सच का फैसला होने से पहले ही मैंने आपको गलत समझा। एक पल के लिए मुझे भी लगा कि शायद आप सच में गलत हैं। पता नहीं दिमाग कह रहा था सुशीला सही है और दिल कह रहा था कि आप सही हो। हम देखते हैं कि ध्वनि वीरेंद्र के लिए सूजी का हलवा लेकर आती है, शुगर फ्री वाला। वीरेंद्र कहता है कैसे पता चला कि मुझे डायबिटीज है। वीरेंद्र मन ही मन सोचता है कहीं बावरी की याददाश्त वापस तो नहीं लौट रही है। ध्वनि कहती है बस मन करा कि आप शुगर के पेशेंट हैं। आगे हम देखते हैं कि दक्ष और ध्वनि उनके शादी के कार्ड वीरेंद्र को देती है और वीरेंद्र है जो शॉक्ड हो जाता है। यहाँ पर एपिसोड खत्म हो जाता है। अब ऐसे में देखना यह है कि दक्ष और ध्वनि की शादी हो पाती है, क्या नानी अपने प्लान में कामयाब हो पाएगी, क्या वीरेंद्र को अपनी बावरी मिल पाएगी। जानने के लिए देखना ना भूले Molkki टेलीविजन लेटेस्ट अपडेट्स और चटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।